नमस्कार बच्चों, मैं डॉक्टर अनीता सिंह चौधरी स्वागत करती हूं आपका Rajasthan सरकार और वेदांता के C S R initiative ई कक्षा में, जिसके टेक्निकल पार्टनर है मिशन ज्ञान। तो बच्चों, हम पढ़ रहे हैं आपकी टेंथ क्लास की बुक जिसका नाम है Foodprints Without Feet और उसका चैप्टर नंबर एट आज हम करने वाले हैं, द Hack Driver. जैसा कि आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे, पार्ट वन को हमने नाम दिया है oliver लुटकिंस। अब ये oliver लुटकिंस कौन है, ये कहाँ मिलेगा, ये सब तो हम चैप्टर में पढ़ेंगे। उससे पहले थोड़ा सा चैप्टर का इंट्रो आप लोग जान लीजिए कि यहाँ पर एक वकील है जो कि oliver लुटकिंस जिस गांव में रहता है वहाँ जाता है और उसको ढूंढ रहा है क्योंकि उसे, उसको एक समन देना है। समन होता है कानूनी एक दस्तावेज होता है जिसमें या तो उस व्यक्ति को कोर्ट में पेश होना होता है या फिर कोई गवाही के लिए उसको वहाँ पे बुलाया जाता है। तो क्या उसको oliver लुटकिंस वहाँ मिलता है या नहीं मिलता है, चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। After graduating with honors, I became a junior assistant clerk in a magnificent law firm. यानी कि इसमें जो वकील हैं सबसे पहले वो आपको ये बताना चाह रहे हैं अपने बारे में कि जब मैंने अपनी कानून की पढ़ाई पूरी कर ली और मैं एक स्नातक डिग्री जब मुझे प्राप्त हो गई, विशेष स्नातक डिग्री ऑनर्स में, तो उसके बाद में मैं एक जूनियर असिस्टेंट क्लर्क के रूप में काम करने लग गया एक बहुत ही बड़ी कानूनी फर्म के अंदर, यानी एक बहुत ही बड़ी कानूनी प्रतिष्ठान के अंदर मैं काम करने लग गया। ग्रेजुएटिंग का मतलब होता है स्नातक और जूनियर असिस्टेंट क्लर्क का मतलब होता है कनिष्ठ सहायक लिपिक, उसके रूप में वो वहाँ पे काम करने लग गया एक फर्म के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। After graduating with honours I became a junior assistant clerk in a magnificent law firm. अब जो ये वकील हैं वो अपने बारे में बता रहे हैं कि जब मैंने अपनी कानून की पढ़ाई कर ली तो उसके बाद में मैंने एक फर्म को ज्वाइन कर लिया, एक कानूनी प्रतिष्ठान को ज्वाइन कर लिया, लेकिन वहाँ पर मुझसे जो काम कराए जाते थे वो वकीलों वाले ना करवा के एक सस्ते से जासूस से जो काम कराए जाते हैं वो करवाए जाते थे और मुझे शहर में भेजा जाता था गंदी गलियों में ताकि मैं लोगों को समन दे के आऊँ और उन लोगों को कोर्ट में पेश होने के बारे में बताऊँ। तो समन जो होता है वो एक कानूनी दस्तावेज़ होता है जो कि कोर्ट के द्वारा किसी भी व्यक्ति को जारी किया जा सकता है, या तो उसे गवाही देने के लिए वहाँ पे आया, आना होता है या फिर अगर उसके ऊपर कोई केस चल रहा होता है तो उसको बुलावा भेजा जाता है। तो ये कोर्ट का एक आदेश होता है। तो after graduating with honours I became a junior assistant clerk in a magnificent law firm, यानी कि स्नातक की डिग्री प्राप्त करने के बाद में, विशेष स्नातक की डिग्री प्राप्त करने के बाद में मैं बन गया था एक कनिष्ठ सहायक लिपिक, और कहाँ बन गया था, एक बहुत ही मैग्निफिसेंट लॉ फर्म, यानी एक भव्य सी कानूनी प्रतिष्ठान के अंदर। I was sent not to prepare legal brief, मुझे भेजा जाता था कोई भी कानूनी दस्तावेज बनाने के लिए नहीं, बल्कि बट टू सर्व समन्स, बल्कि मुझे समन देने के लिए भेजा जाता था। Like a cheap private detective, और किसकी तरह? एक सस्ते से निजी डिटेक्टिव की तरह, जासूस की तरह। I had to go to dirty and shadowy corners of the city to seek out my victims, और मुझे शहर की गंदी गलियों में और सुनसान गलियों में, अंधेरे वाली गलियों में भेजा जाता था ताकि मैं अपना जो शिकार है उसको वहाँ पर जाके वो समन दे के आ सकूँ। विक्टिम मतलब होता है शिकार, शेडोई का मतलब होता है अंधेरे वाली। अब एक बार इसके वर्ड मीनिंग्स देख लेते हैं। ग्रेजुएटिंग का मतलब होता है स्नातक, जूनियर असिस्टेंट क्लर्क का मतलब होता है कनिष्ठ सहायक लिपिक, मैग्निफिशेंट का मतलब होता है भव्य, लॉ फर्म का मतलब होता है कानूनी प्रतिष्ठान, लीगल ब्रीफ्स का मतलब होता है कानूनी कार्य संबंधी कानूनी निर्देश, और समन्स का मतलब होता है न्यायालय में उपस्थित होने का आदेश। डिटेक्टिव का मतलब होता है जासूस और विक्टिम्स का मतलब होता है शिकार। अनप्लीजेंट का मतलब होता है अरुचिकर। तो चलिए आगे देखते हैं क्या होता है। Some of the larger and more self confident ones even beat me up. अब वो कहते हैं कि जब मैं ये समन देने जाता था तो कई बार some of the larger and more self confident, यानी कि कई बार ऐसे लोग भी मुझे मिल जाते थे जो बहुत ही ज़्यादा सेल्फ कॉन्फिडेंट होते थे, यानी जो आत्मनिर्भर होते थे और उनके ऊपर आत्मविश्वास बहुत ज़्यादा तगड़ा होता था उनका, तो वो लोग क्या करते थे, मुझे कई बार उनसे पिटना भी पड़ गया जब मैं समन देने गया। I hated this unpleasant work, और मुझे ये काम बिल्कुल भी पसंद नहीं था क्योंकि मेरी इसमें रुचि नहीं थी। अनप्लीजेंट यानी अरुचिकर कार्य मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं था। And the side of city life it revealed to me, और इससे क्या होता था कि वो मेरे को एक आईना दिखा देती थी जो शहर का जो जीवन है उसके बारे में। मैं देख लेता था कि शहर जो है उसमें कितनी ज़्यादा गंदगी भरी हुई है, क्योंकि मुझे एकदम गलियों में ऐसी ऐसी जगहों पे जाना पड़ता था। तो जो शहर की सच्चाई है उससे मैं रूबरू हो जाता था जब भी ये समन देने जाता था। I even considered fleeing to my home town where I could have been a real lawyer right away without going through this unpleasant training period. अब वो कहते हैं कि I even considered fleeing to my home town, कि कभी-कभी मुझे लगता है कि मैं यहाँ से चला जाऊँ और अपने होम टाउन में अपना जो कस्बा है वहाँ चले जाऊँ, where I could have been a real lawyer, जहाँ पे मुझे वास्तव में एक वकील की तरह काम करने का मौका मिलेगा। Right away without going through this unpleasant training period, और यहाँ से मैं दूर चला जाऊँ ताकि मुझे इस तरह की ये जो अनप्लीजेंट यानी जो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती उस तरह की जो ये जो ट्रेनिंग करनी पड़ रही है, प्रशिक्षण लेना पड़ रहा है, इस अवधि से मैं दूर चला जाऊँ। तो मैं ऐसा भी कर सकता हूँ कि अगर मैं अपने गांव में जाके वकालत करूँ तो एक वकील की तरह मुझे काम करने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर तो ये जो फर्म वाले हैं ये मुझे समन देने के लिए भेज देते हैं, जहाँ मुझे कई बार पिटना भी पड़ जाता है और बहुत गंदी गलियों में जाना पड़ता है। तो ये खुश नहीं है अपने इस काम से।
रियल लॉयर यानी वास्तविक वकील, ट्रेनिंग पीरियड यानी प्रशिक्षण अवधि, रिजॉइस यानी बहुत ज़्यादा खुश होना, अत्यधिक प्रसन्न होना, और 40 माइल्स यानी 40 मील। चलिए देखते हैं। So I rejoiced one day when they sent me out 40 miles in the country to a town called New Mullen. यानी एक बार मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी मिली जब मुझे यहाँ पे शहर में ना जाके और एक ग्रामीण इलाके में जाने के लिए मौका मिला, और वो यहाँ से 40 मील की दूरी पर था शहर से, तो मैं काफ़ी खुश हुआ कि चलो मुझे किसी गांव में जाने का मौका मिल रहा है। और वो जो कस्बा था, जो टाउन था, उसका नाम था न्यू मिलन। तो 40 मील दूर शहर से मुझे एक न्यू मिलन जो गांव था वहाँ जाना पड़ रहा था, उस कस्बे में मुझे जाना था। To serve summons on a man, और वहाँ जाना था, एक व्यक्ति को समन दे के आना था, और उस व्यक्ति का नाम था कॉल्ड oliver लुटकिंस। उसका नाम था oliver लुटकिंस, जिसको मुझे समन देने जाना था। We needed this man as a witness in a law case. हमारे को इस आदमी की ज़रूरत थी ताकि हम इसको गवाह के रूप में काम में ले सकें, और एक कानूनी केस के अंदर हमें उसकी ज़रूरत थी। And he had ignored all our letters, और उसने हमारे जितने भी पत्र हमारी फर्म के द्वारा भेजे गए थे उनको नज़रअंदाज कर दिया था, यानी वो नहीं आ रहा था। तो उसको पर्सनली उसके हाथ में मेरे को वो समन पकड़ा के आने का आदेश मिला था। When I got to New Mullen, my eager expectations of a sweet and simple country village were severely disappointed. अब वो कहते हैं, क्योंकि वो बहुत एक्साइटेड थे कि उनको मौका मिल रहा है एक कस्बे में जाने का, तो वो कहते हैं when I got to New Mullen, जब मैं न्यू मिलन पहुंचा, माई ईगर एक्सपेक्टेशंस यानी जो भी मेरी अपेक्षाएं थी कि भाई मुझे वहाँ पे जो मैं उत्सुक था कि गांव में जाने का मौका मिल रहा है, of a sweet and simple country village, कि मुझे एक सिंपल सरल सा साधारण सा गांव देखने को मिलेगा, वर सीवियरली डिसअपॉइंटेड, वो सारी की सारी निराशा में बदल गई। सीवियरली यानी बुरी तरह से निराशा में परिवर्तित हो गई। क्यों हुआ ऐसे? Its streets were rivers of mud, क्योंकि वहाँ की जो गलियाँ थी वो ऐसा लगता था कीचड़ की या मिट्टी की पूरी सनी हुई गलियाँ सी हैं। With rows of wooden shops either painted a sour brown or bare of any paint at all, क्योंकि यहाँ पर एक तो मुझे एकदम गलियाँ जो है वो मिट्टी की सनी हुई पूरी दिखाई दी, और उसके दोनों तरफ जो दुकानें बनी हुई थी, यानी कि जो लकड़ी की दुकानें बनी हुई थी, वो भी बहुत ज़्यादा ख़राब स्थिति में थी और उनका पेंट भी उतरा हुआ था और कई दुकानें जो हैं वो बहुत ही ख़राब दिखाई दे रही थी। तो लकड़ी की दुकानें थी और किसी में पेंट था सोर ब्राउन कलर का, किसी में नहीं था, कोई बिना पेंट के थी, लेकिन बहुत ही भद्दी सी वो दुकानें थी। विटनेस का मतलब होता है गवाह, लॉ केस यानी कानूनी मामला, इग्नोर्ड का मतलब होता है उपेक्षा की, और ईगर एक्सपेक्टेशंस मतलब होता है आतुर अपेक्षाएँ, और सीवियरली का मतलब होता है अत्यधिक। तो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। The only agreeable sight about the place was the delivery man at the station, यानी कोई एक ऐसी चीज़ जिस, ऐसा दृश्य जिससे कि मैं थोड़ा सा खुश हुआ या जो मुझे अच्छी लगी वो ये थी कि वहाँ पर एक डिलीवरी मैन था उस स्टेशन के ऊपर। उसको देख के मुझे थोड़ा सा प्लीजेंट महसूस हुआ, यानी ऐसा व्यक्ति जो एक कोई भी जगह पर जाके कोई भी सामान दे के आता है, ऐसा व्यक्ति मुझे वहाँ पर दिखाई दिया, डिलीवरी मैन दिखाई दिया। तो इस डिलीवरी मैन को देख के मैं बहुत ज़्यादा खुश हुआ। क्यों? He was about forty, red faced, cheerful and thick about the middle. क्योंकि दिखने में वो जो व्यक्ति था वो काफ़ी खुश मिजाज सा लग रहा था। उसकी उम्र लगभग चालीस वर्ष थी, उसका चेहरा लाल था, चीयरफुल था and thick about the middle, यानी थोड़ा सा पेट के पास से वो थोड़ा सा मोटा था, बाकी उसका जो चेहरा था वो बहुत हंसमुख था, उसकी बहुत ही प्लीजेंट सी स्माइल थी, अच्छी सी मुस्कुराहट थी और चेहरा उसका लाल था। उसको देख के मुझे थोड़ा सा तसल्ली हुई कि चलो कुछ तो अच्छा देखने को मिला है। His working clothes were dirty and well worn. उसके जो काम करने के कपड़े थे वो थोड़े गंदे हो रखे थे और थोड़े फटे हुए भी थे। And he had a friendly manner, लेकिन उसका बोलने का जो तरीका था वो बहुत ही दोस्ताना था। You felt at once that he like people, यानी पहली बार ही जब अगर आप उसको मिलते हो या देखते हो तो आप महसूस कर सकते हो कि उसको लोग पसंद हैं। चीयरफुल का मतलब होता है प्रसन्न, थिक अबाउट द मिडल यानी कमर पर से मोटा, और वर्किंग क्लोथ्स यानी मजदूरी के लिए पहने हुए कपड़े, और फ्रेंडली मैनर यानी दोस्ताना व्यवहार। चलिए देखें आगे क्या होता है। I want, I told him to find a man named Oliver Lutkins. तो मैंने उससे कहा कि मुझे चाहिए, मैंने उसको बताया, I told him कि to find a man named Oliver Lutkins, कि मुझे एक व्यक्ति की तलाश है जिसका नाम है ओलिवर लुटकिंस। लुटकिंस, उसने कहा अच्छा अच्छा Lutkins, I saw him around here about an hour ago, मैंने उसको अभी अभी यहाँ पर ही देखा था एक घंटा पहले। Hard fellow to catch though, यानी कि बड़ा मुश्किल है उस व्यक्ति को पकड़ना या उस तक पहुँचना। Always up to something और अदर, हमेशा कुछ ना कुछ करने की फिराक में ही रहता है, या तो ये करना होता है उसको या वो करना होता है। He is probably trying to start up a poker game in the back of Fritz shop, यानी कि ही इज़ प्रोबेबली, यानी कि वो कहता है कि मुझे इस चीज़ की संभावना है कि वो अभी शुरू करने वाला होगा एक ताश का खेल, यानी पोकर गेम जो है वो एक ताश का गेम होता है, खेल होता है, उसको शुरू करने वाला होगा in the back of Fritz shop, यानी फ्रिट्स एक व्यक्ति है, उसकी दुकान के पीछे वो बैठ के अब पोकर का जो खेल है वो शुरू करने वाला होगा, यानी कि वो उसको जानता था कि इस समय वो कहाँ मिल सकता है, रोज़ का उसका क्या काम था, तो वो बताता है।
I tell you boy, is there any hurry about locating Lutkins. तो वो बताता है कि हाँ मैं तुम्हारे को बता दूँगा उसके बारे में जब वो मुझे दिख जाएगा। बॉय उस लड़के को संबोधित करता है, वो वकील को। तो वकील से वो पूछता है कि is there any hurry about locating Lutkins, कि आपको कोई जल्दबाजी है कि भाई आप उसको जल्दी से ढूंढें, उसका पता लगाएँ, लोकेट कर लें उसको, यानी उसके बारे में जानकारी आप प्राप्त कर लें कि वो कहाँ पर है। ऐसी क्या जल्दी है आपको कि आप जल्दी से जल्दी उसको ढूंढना चाहते हैं। उससे पहले एक बार डिफ़िकल्ट वर्ड्स देख लेते हैं। अराउंड हेयर यानी यहाँ के आसपास, हार्ड फेलो यानी कठोर इंसान, पोकर गेम यानी ताश का खेल, और लोकेटिंग का मतलब होता है सही ठिकाने का पता लगाते हुए। तो चलिए देखें वो क्या जवाब देते हैं। Yes I want to catch the afternoon train back to the city. वो कहता है हाँ मुझे दोपहर की रेलगाड़ी पकड़नी है क्योंकि मुझे शहर वापस जाना है। I was very important and secret about it, यानी वो कहते हैं कि मैं उस चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा, वो मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण थी और मैं उसको बहुत ही रहस्य में रखना चाहता था कि भाई क्या बात है। I will tell you what, वो कहता है अच्छा मैं तुम्हें बताता हूँ कि क्या। I have got a hack. तो वो जो दूसरा व्यक्ति है जो मिला वहाँ पर वकील को, जिसके बारे में अभी इतनी देर से बातचीत चल रही थी कि भाई उसका लाल चेहरा था और वो बहुत ही ऐसे प्रसन्न सा दिखाई दे रहा था और अच्छा दोस्ताना उसका व्यवहार था, वो व्यक्ति जो है वो कहता है I will tell you what, कि मैं आपको बताता हूँ क्या। I have got a hack, कि मेरे पास एक गाड़ी है। I will get it out and we can drive around together, मैं उसको ले आता हूँ और हम लोग उसके ऊपर दोनों जने साथ में चल सकते हैं और ढूंढ सकते हैं कि oliver लुटकिंस कहाँ पर है। I know most of the places he hangs out, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ज़्यादातर जगह कहाँ कहाँ पे वो जाता है, कहाँ कहाँ पे वो घूमता है, उसके बारे में मैं जानता हूँ। तो मैं अपनी गाड़ी ले आता हूँ, बग्घी ले आता हूँ और उसमें मैं आपको मदद कर दूँगा उसको ढूंढवाने में। सीक्रेट मतलब होता है गोपनीय, ग्लोड का मतलब होता है चेहरे पे चमक आ गई, वार्मथ मतलब होता है सुखद ऊष्मा, और अफेक्शन का मतलब होता है स्नेह। He was so open and friendly that I glowed with the warmth of his affection. वो कहता है कि उसका व्यवहार इतना अच्छा था कि मैं काफ़ी खुश हो गया उसके इस स्नेही स्वभाव से। और I knew of course that he wanted the business, मैं जानता था कि भाई उसको इस चीज़ से उसका व्यापार चलेगा, यानी कि अगर वो मुझे लेके जाता है अपनी बग्घी में तो उसकी कोई ना कोई कमाई होगी क्योंकि मैं उसको पैसे दूँगा। मुझे पता था कि ये उसका व्यापार है, इसलिए वो मेरी मदद करना चाहता है। But his kindness was real, लेकिन उसकी वो जो दयालुता मैंने उसके अंदर देखी वो मुझे वास्तविक लगी, उसमें मुझे कोई बनावट नहीं लगी कि दिल का तो बहुत अच्छा है ये इंसान। I was glad the fare money would go to this good fellow, और मैं खुश था ये देख के कि ये जो पैसा था, किराए का पैसा जो था, वो एक अच्छे इंसान के पास जाने वाला है। गुड फेलो यानी अच्छे इंसान के पास जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं थी मुझे। I manage to bargain down to two dollars an hour, और मैंने उसके साथ में थोड़ा सा मोल भाव किया, बार्गेन किया और आखिर में दो डॉलर एक घंटे के हिसाब से हमने उसकी कीमत तय कर ली। To bargain down to two dollars in an hour and then he brought from his house nearby a sort of large black box on wheels. और उसके बाद में वो ब्रॉट मतलब लेके आया अपने घर से, जो कि उसका घर पास में ही था, sort of large black box on wheels. Sort of का मतलब दिखने में इस तरह का था कि पहियों के ऊपर एक काला सा बक्सा लगा हुआ हो, इस तरह की वो चीज़ लेके आया। He remarked well young man here's the carriage. और उसने मुझे इशारा करते हुए कहा कि वो, और वो सफल भी हो गया इस बात में कहने में कि देखिए यहाँ पर है मेरी गाड़ी, यानी कि यहाँ पर है मेरी बग्गी। कैरेज मतलब होता है बग्गी। And his wide smile made me into an old friend. और उसकी वो जो चौड़ी सी मुस्कुराहट थी उसने मुझे इस तरह से फील कराया जैसे कि मैं उसका पुराना दोस्त हूँ। ग्लैड का मतलब होता है प्रसन्न होना। फेयर मनी का मतलब होता है वाहन के लिए जो किराया दिया जाता है उसकी राशि। गुड फेलो यानी नेक इंसान। मैनेज का मतलब होता है सफल हुआ। बार्गेन डाउन यानी सौदा करके समझौता करना। रिमार्क यानी सफल हुआ। और कैरेज का मतलब होता है घोड़ा गाड़ी या बग्घी। तो वो अपनी बग्घी लेके आ गया और उसने कहा कि आ जाओ हम चलते हैं। These villagers are so ready to help a stranger. अब वो वकील जो है वो ये कहता है कि गांव वाले कितना तैयार होते हैं किसी भी अजनबी की मदद करने के लिए। He had already made it his own task to find Oliver Lutkins for me. और वो कहते हैं कि उसने तो अपना ही ये काम बना लिया था कि वो जैसे कि उसी का काम हो कि वो oliver लुटकिंस को ढूंढने में मेरी मदद कर रहा है। अब बच्चों यहाँ पर देखिए, ये आपको बग्गी का चित्र दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आगे घोड़े हैं, पीछे ये बग्गी है। तो इसमें बैठ के वो लोग अब चलते हैं oliver लुटकिंस को ढूंढने। उससे पहले कर लेते हैं थोड़े से डिफिकल्ट वर्ड। स्ट्रेंजर का मतलब होता है अजनबी, इंटरफेयर का मतलब होता है हस्तक्षेप करना, यंग फेलो मतलब होता है युवा इंसान, और my guess का मतलब है मेरा अनुमान या अंदाज़ा। चलिए आगे देखते हैं। He said, I don't want to interfere, young fellow, but my guess is that you want to collect some money from Lutkins. अब वो कहता है कि मैं वैसे तो तुम्हें तुम्हारी बात में दखल नहीं देना चाहता, लेकिन मेरा ये अनुमान है that you want to collect some money from Lutkins, कि शायद आपको लुटकिंस से कुछ पैसा लेना है। अब ये बात कौन कहता है? ये Hack Driver कहता है वकील को। He never pays anybody a cent, और वो कभी किसी को भी एक सेंट भी वापस नहीं देता है, यानी पैसे लिए हुए उधार कभी भी नहीं चुकाता है।
अब ये जो Hack Driver है ये अपने आप ही उसको पूछता भी है और एक जानकारी भी देता है कि अगर आप उससे कोई उधार वापस लेने आए हैं तो मैं आपको बता दूँ कि वो कभी भी अपना एक सेंट भी किसी को वापस पैसा नहीं करता है। He never pays anybody a cent, he still owes me 50 cents on a poker game. क्योंकि अभी तक, अभी मुझे भी उसको पचास रुपये वापस लौटाने हैं जो वो मुझसे पोकर गेम में हार गया था। I was fool enough to play with him. मैं बड़ा मूर्ख था जो मैं उसके साथ खेला और मैं जीता, लेकिन उसने मुझे पैसे नहीं दिए। He is not really bad. वो कहता है वैसे तो वो बुरा आदमी नहीं है, but it's hard to make him part with his money. लेकिन उसके पैसों से अलग करना यानी उसके पास से पैसे निकलवाना ये बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है। If you try to collect from him in those fancy clothes he will be suspicious and get away from you. कि भाई वो उसको समझाता है कि अगर आप इस तरह से साफ़ सुथरे अच्छे से कपड़ों में उसके सामने जाओगे, इन फैंसी क्लोथ्स में यानी बिल्कुल बढ़िया कपड़ों में, ही will be suspicious, तो वो सतर्क हो जाएगा and get away from you, और उसके बाद में उसको संदेह हो जाएगा और वो वहाँ से चला जाएगा। If you want I will go into Fritz and ask him. अगर आप चाहो तो आपके लिए मैं फ्रिट्ज के अन-, दुकान के अंदर जाके उसके बारे में पूछ सकता हूँ। And you can keep out of sight behind me, और आप मेरे पीछे से थोड़ा दूरी से नज़र रखिएगा। I loved him for this by myself, I might never have found Lutkins. अब वो कहता है कि मुझे इस चीज़ के लिए वो बहुत बढ़िया लगा, मुझे एक तरह से उसका ये जो अंदाज़ है ये बहुत ही प्यारा लगा कि वो मुझे समझा के गया है कि अगर उसने मुझे ऐसे देख लिया साफ़ सुथरे कपड़ों में तो वो संदेह जो है पक्का हो जाएगा उसका और वो वहाँ से कहीं ना कहीं चला जाएगा, तो मैं ही देख के आ जाता हूँ कि वो अंदर है या नहीं है और आप इस पर नज़र रख लो। I loved him for this by myself, I might never have found Lutkins. मुझे उसकी ये जो बात है ये बहुत ही प्यारी लगी, बहुत अच्छी लगी, क्योंकि मैं अकेला तो उसको कभी भी नहीं ढूंढ पाता। पार्ट मतलब होता है किसी को कुछ देना, फैंसी क्लोथ्स मतलब होता है विशिष्ट पोशाक, और सस्पिशियस का मतलब होता है संदेहग्रस्त। With the hack driver's knowing help I was sure of getting my man. अब ये जो बग्गीबान था या ये जो कोचवान था, इसको कोचवान भी कह सकते हैं Hack Driver को, तो उसकी मदद से मुझे लग रहा था, मैं पक्का हो चुका था कि मुझे ये व्यक्ति जो है ये ज़रूर मिल जाएगा। I took him into my confidence and told him. अब मैंने उसको अपने भरोसे में ले लिया, विश्वास में ले लिया, कॉन्फिडेंस में ले लिया और मैंने उसको बता दिया that I wanted to serve the summons to Lutkins, कि मैं चाहता हूँ कि मैं लुटकिंस को ये समन दे दूँ, यानी ये कोर्ट का आदेश है, ये मैं उसको देना चाहता हूँ। That the man had refuse to be a witness, क्योंकि उस व्यक्ति ने गवाह बनने के लिए मना कर दिया है। When his information would have quickly settled our case, जबकि उसकी एक छोटी सी जो जानकारी है उससे, उस इंफॉर्मेशन से हमारा जो केस है वो तुरंत ख़त्म हो सकता है, इसलिए मैं उसको समन देने आया हूँ। The driver listened earnestly, और बहुत ही जिज्ञासा से, बहुत ही ध्यान से जो Hack Driver था उसने उसकी बात सुनी। He hit me on the shoulder and laughed. Well well, उसने मेरे को कंधे के ऊपर ऐसे थोड़ा सा हाथ मारा और कहा ठीक है ठीक है। कॉन्फिडेंस का मतलब होता है भरोसा या विश्वास, इन्फॉर्मेशन का मतलब होता है सूचना, सेटल्ड का मतलब होता है कोई चीज़ को सेटल कर देना, व्यवस्थित कर देना या उसको सुखी कर देना। केस यानी प्रकरण, लिसन यानी सुना और अर्नेस्टली यानी दृढ़ निश्चय के साथ में। चलिए आगे देखते हैं। The driver listened earnestly. At the end he hit me on the shoulder and laughed. Well well, और कंधे पे थोड़ा सा हाथ मार के उसने मुझे कहा ठीक है ठीक है। Give brother Lutkins a little surprise, let's start driver. और वो कहता है कि चलो भाई लुटकिंस को थोड़ा सा आश्चर्य में डाल देते हैं और अपनी यात्रा को शुरू करते हैं, ड्राइव शुरू करते हैं। Let's start driver. तो वो कहता है कि चलो बग्गीवान शुरू करते हैं। Most folks around here call me Bill और मैग्नसन। अब काफ़ी देर से हम ये पाठ पढ़ रहे हैं लेकिन अभी तक हमें नाम किसी का भी नहीं पता चला। अब ये जो बग्गीवान है ये अपना परिचय देता है और कहता है कि मोस्ट फोक अराउंड हेयर, यानी इस गांव के अधिकतर जो लोग हैं वो मुझे या तो बिल के नाम से जानते हैं और मैग्न्यूसन के नाम से जानते हैं। यानी कोई मुझे बिल कहता है, कोई मैग्न्यूसन कहता है, तो मेरे इस नाम से यहाँ के लोग मुझे जानते हैं। My business is called William Magnuson fancy carting and hacking. और जो मेरा काम है उसका नाम वो बताता है, वो है William Magnuson fancy carting and hacking. इस नाम से मेरा व्यापार चलता है। All right Bill, shall we proceed to Fritz. वो कहता है ठीक है बिल, तो चलें हम आगे, प्रोसीड टू फ्रिट्स की फ्रिट्स की तरफ चलें क्या देखने के लिए कि भाई वो कहाँ पे मिलता है हमारे को। सरप्राइज का मतलब होता है आश्चर्य, फोक्स का मतलब होता है लोग, प्रोसीड टू यानी आगे चरण की ओर बढ़ते हैं। Yes, Lutkins is just as likely to be there as anywhere. वो कहता है कि हाँ लुटकिंस जो है वो आपको वहीं पर ही मिलेगा जहाँ किसी और जगह की बजाय आपको वो वहीं पर ही मिलेगा। Plays a lot of poker, क्योंकि वो पोकर का खेल बहुत ज़्यादा खेलता है, ताश बहुत खेलता है। He is good at deceiving people, और वो लोगों को मूर्ख बनाने में या धोखा देने में भी बहुत ज़्यादा कामयाब है। Bill seem to admire Lutkins talent. ऐसा लग रहा था कि बिल जो है वो लुटकिंस की ये जो योग्यता है इस, इसके बारे में उसकी तारीफ़ करने की कोशिश कर रहा था। फॉर डिसऑनेस्टी।
और उसकी जो ऑनेस्टी मतलब होता है ईमानदारी और डिसऑनेस्टी का मतलब होता है बेईमानी। तो एक तरह से जो बिल है वो उसकी तारीफ़ तो कर रहा था, लेकिन उसकी बेईमानी के बारे में भी बता रहा था। I felt that if he had been a policeman he would have caught Lutkins respectfully and jailed him with regret. और फिर जो वकील है वो कहता है कि मुझे ऐसा महसूस होता है कि अगर ये पुलिस वाला होता, बिल अगर पुलिस वाला होता, he would have caught Lutkins respectfully, तो बड़ी ही इज्जत से वो उसको पकड़ता and jailed him with regret, और उसको कोई पश्चाताप भी नहीं होता और उसको बड़े आराम से जेल में बंद भी कर देता, क्योंकि जिस तरह से वो उसे परेशान दिखाई दे रहा था। Bill led me into Fritz, अब बिल मेरे को फ्रिट्स तक ले गया। Have you seen Oliver Lutkins around today, और वहाँ जाके उसने पूछा कि आज ओलिवर लुटकिंस को तुमने यहाँ कहीं पर देखा है। डिसीविंग का मतलब होता है भ्रमित करते हुए, एडमायर का मतलब होता है प्रशंसा करना, टैलेंट का मतलब होता है प्रतिभा, डिसऑनेस्टी का मतलब होता है बेईमानी, रिस्पेक्टफुली का मतलब होता है आदरपूर्वक, जेल्ड का मतलब होता है जेल में बंद किया, और रिग्रेट का मतलब होता है खेद। चलिए आगे देखते हैं। Friend of his looking for him said Bill cheerily, और उसने कहा कि एक दोस्त है, जो बिल ने बताया कि उसका एक दोस्त है वो उसकी तलाश में इधर आया हुआ है, उसको ढूंढ रहा है। Fritz looked at me hiding behind Bill, अब फ्रिट्स जो है उसने मेरी तरफ देखा और बिल के पीछे थोड़ा सा छुपते हुए उसने कहा, ही हेजिटेटेड। हेजिटेटेड का मतलब होता है थोड़ा सा वो हिचकिचाया, एंड then admitted, और फिर उसने मान लिया, yes he was in here a little while ago, कि वो कहता है कि हाँ थोड़ी देर पहले वो यहाँ पर था। Guess he is gone over to Gustav's to get a shave, वो कहता है मेरा अनुमान है कि वो गुस्ताफ की दुकान पे चला गया होगा वहाँ पे शेव बनवाने के लिए, यानी दाढ़ी बनवाने के लिए। Well if he comes in tell him I am looking for him, और फिर बिल उसको कहता है कि अच्छा ठीक है, अगर वो यहाँ आए तो उसको बता देना कि मैं उसको ढूंढ रहा था। चेयर, चीयरली यानी प्रसन्नता से, हाइडिंग बिहाइंड यानी पीछे छिपते हुए, हेजिटेटेड मतलब होता है हिचकिचाया, एडमिटेड मतलब गलती मानी, गेस का मतलब होता है अनुमान लगाना, और शेव का मतलब होता है हजामत करवाना। We drove to Gustav's barber shop, हम लोग गुस्ताफ जो नाई की दुकान थी वहाँ चले गए। Again Bill went in first and I lingered at the door, दूसरी बार फिर से बिल जो है वो पहले चला गया और मैं दरवाजे पर ही छुप के देखता रहा, लटका रहा वहाँ पे। He asked not only the Swede, उसने खाली स्वीड से ही नहीं पूछा, बट टू कस्टमर्स, वहाँ पे बैठे हुए जो दो ग्राहक थे उनसे भी बात की, if they had seen Lutkins, और उसने उनसे भी पूछा कि अगर उन्होंने लुटकिंस को देखा है क्या। The Swede had not, Swede कहता है मैंने नहीं देखा। He said angrily, और बहुत गुस्से में उसने कहा, I haven't seen him and don't care to, वो कहता है मैंने उसको देखा भी नहीं है और मुझे कोई परवाह भी नहीं है उसको देखने की।
But if you find him you can just collect that dollar thirty five he owes me. और वो कहता है लेकिन अगर वो तुम्हारे को मिल जाए तो फिर तुम उससे प्राप्त कर लेना जो थर्टी फाइव डॉलर वो मेरे को वापस उसको लौटाने हैं, यानी जो मैंने उसको दिए थे और उसने मुझे अभी तक वापस लौटाए नहीं हैं, उसको कह देना कि वो मुझे वापस दे दे। One of the customers thought, तो उनमें से एक ग्राहक ने सोचा, क्या सोचा उससे पहले देख लेते हैं डिफ़िकल्ट वर्ड्स। बार्बर शॉप यानी नाई की दुकान, लिंगर्ड का मतलब होता है झुक के देखना या देर तक रुका रहा, और कस्टमर्स का मतलब होता है ग्राहक, और एंग्रीली मतलब होता है गुस्से से। अब चलिए आगे करते हैं continue. One of the customers thought he had seen Lutkins walking down Main Street this side of the hotel. उनमें से एक ग्राहक ने कहा कि उसने लुटकिंस को इस होटल के साइड में गली में जाते हुए मेन स्ट्रीट की तरफ देखा है, नीचे मेन स्ट्रीट की तरफ उसको जाते हुए देखा था। As he climbed back into the hack, Bill concluded that since Lutkins had exhausted his credit at Gustaf's, he had probably gone to Gray's for a shave. अब वो कहता है as we climbed back into the hack, यानी जब दोबारा से हम उस बग्घी में बैठे, बिल कंक्लूडेड, तो बिल ने कहा that since Lutkins had exhausted his credit at Gustaf's, he had probably gone to Gray's for a shave. क्योंकि जो लुटकिंस है उसने गुस्ताफ का जो पैसा है वो नहीं चुकाया, उधार नहीं चुकाया, तो इसलिए वो यहाँ नहीं आकर कहाँ चला गया होगा, ग्रे की दुकान पर चला गया होगा शेव बनवाने के लिए, यानी हजामत कराने के लिए। At Gray's barber shop we missed Lutkins by only five minutes. और फिर वहाँ से वो ग्रे की नाई की दुकान पर जाते हैं, लेकिन वहाँ पर भी वो कहते हैं हम पाँच मिनट पहले वो वहाँ से आके चला गया होता है, यानी पाँच मिनट पहले ही हमने उसको वहाँ से भी मिस कर दिया, वो हमें वहाँ पे भी नहीं मिला। He had just left probably for the pool room. और वहाँ पे वो हमें बताता है ग्रे कि वो अभी अभी गया है, संभावना है कि वो पूल रूम की तरफ गया होगा। कंक्लूडेड का मतलब होता है निष्कर्ष या नतीजे पर पहुंचा। एग्जॉस्टेड का मतलब होता है खो दी। क्रेडिट का मतलब होता है साख, और प्रोबेबली यानी संभवतः। पूल रूम यानी जुआ खेलने का अड्डा। चलिए आगे देखते हैं क्या होता है। He had just left probably for the pool room, यानी अभी अभी वो पूल रूम की तरफ गया है। At the pool room it appeared that he had just bought a pack of cigarettes and gone out. और वहाँ पे प्रकट हुआ कि जब हम वहाँ पहुँचे तो पता चला कि उसने अभी अभी वहाँ से सिगरेट खरीदी थी, उसका एक पैकेट खरीदा था और वहाँ से भी वो चला गया है। सो we pursued him, तो हमने वापस उसका पीछा किया, just behind him but never catching him, यानी हम उसके पीछे पीछे गए लेकिन हम उसको पकड़ नहीं पाए। For an hour till it was past one o'clock, और एक घंटे तक ढूंढते रहे और उसके बाद में हमने देखा कि समय जो है वो एक बज गया था। I was hungry, मुझे भूख लग गई थी। But I had so enjoyed Bill's rough country opinions about his neighbours that I scarcely cared whether I found Lutkins or not. अब वो कहता है कि मुझे भूख तो लग गई थी लेकिन जो बिल है उसके व्यक्तित्व से वकील इतना ज़्यादा प्रभावित हुआ कि वो कहता है but I had so enjoyed Bill's rough country opinions, कि मैंने बहुत मज़े लिए बिल का जो विचार था वहाँ पे उस जगह के बारे में, गांव के बारे में, अबाउट his neighbours, उसके पड़ोसियों के बारे में, that I scarcely cared whether I found Lutkins और नॉट। तो फिर मैं बहुत ही संभावना जो थी कि भाई लुटकिंस को मैं ढूंढने आया था, उस चीज़ के बारे में तो मैंने परवाह करना छोड़ दिया और मैं ज़्यादा ध्यान देने लग गया उसकी बातों में, जो मुझे वो अपने वहाँ उस एरिया के बारे में, अपने गांव के बारे में और गांव के जो लोग हैं उसके पड़ोसी उनके बारे में जो जानकारी दे रहा था, उस पर मैं ज़्यादा ध्यान देने लग गया। और जिस काम के लिए मैं आया था कि लुटकिंस को जो मुझे ढूंढना था वो मेरा पहले तो प्रायोरिटी थी, लेकिन अब उसकी बातें सुन के मैं उस चीज़ को नज़रअंदाज कर गया था थोड़ी देर के लिए। बो यानी ख़रीदा, अब पैक ऑफ सिगरेट यानी सिगरेट्स का एक डब्बी, परस्यूट का मतलब होता है पीछा करना, एंजॉयड का मतलब होता है आनंद लिया, रफ यानी उग्र या रूखा, कंट्री ओपिनियन यानी ग्रामीण जो व्यक्ति है उनके बारे में राय, और स्केर्सली मतलब होता है मुश्किल से। तो चलिए आगे देखते हैं क्या होता है। How about something to eat, वो कहता है कुछ खाने के बारे में आपका क्या विचार है। I suggested, मैंने सलाह दी, let's go to a restaurant and I will buy you lunch. वो कहता है कि किसी रेस्टोरेंट में चलते हैं और मैं तुम्हारे लिए भी लंच खरीद दूंगा, उसके पैसे मैं दे दूंगा। Well I ought to go home to wife, वो कहता है कि नहीं मैं तो अपनी घर जाना चाहता हूँ, अपनी वाइफ के पास जाना चाहता हूँ खाने के लिए। I don't care much for these restaurants, मैं इन रेस्टोरेंट्स की ज़्यादा परवाह नहीं करता, इनकी तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देता। Only four of them and they are all bad, क्योंकि यहाँ पे चार ही रेस्टोरेंट हैं और चारों के चारों ही बहुत ख़राब हैं। Tell you what will do, वो कहता है अच्छा मैं आपको बताऊं कि हम क्या करें। Will get the wife to pack up a lunch for us, मेरी पत्नी से मैं कहूँगा कि वो हम दोनों के लिए लंच पैक करके दे दे। She won't charge you more, वो आपसे ज़्यादा पैसा नहीं लेगी। सजेस्टेड यानी सुझाव दिया और चार्ज यानी दाम मांगना, तो कहते हैं वो आपसे ज़्यादा पैसा नहीं मांगेगी। Then half a dollar यानी आधे डॉलर से ज़्यादा वो पैसा नहीं मांगेगी और हम दोनों का खाना पैक करके दे देगी मेरी wife. And it would cost you more for a greasy meal in a restaurant, और अगर आप किसी रेस्टोरेंट में खाना खाओगे तो आपके पैसे भी ज़्यादा लग जाएंगे और बहुत ही ज़्यादा तेल भरा खाना आपको वहाँ खाने को मिलेगा। And will go up to Wade's Hill and enjoy the view while we eat, और उसके बाद में हम वेड्स की जो पहाड़ी है उस पर चले जाएंगे और वहाँ बैठ के खाने का आनंद लेंगे और दृश्य भी देखेंगे खाते खाते, यानी ऊंचाई पे जाके बैठेंगे और वहाँ से पूरा दृश्य देखेंगे और मस्ती से खाना खाएंगे। तो इस तरह से वो सलाह देता है वकील को। अब इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स देख लेते हैं। ग्रीसी मील यानी अधिक तेल वाला भोजन और व्यू मतलब दृश्य।
तो बच्चों, हमने देखा कि किस तरह से oliver लुटकिंस को जो ढूँढने आया हुआ एक वकील है, उसको एक गाड़ीवान मिल जाता है, कोचवान भी कह सकते हैं, Hack Driver बग्गीवान भी कह सकते हैं, और उसका नाम है बिल, और वो उसकी काफ़ी सहायता कर रहा है oliver लुटकिंस को ढूँढने में। और हालाँकि वो पैसे भी ले रहा है, जितना उसका समय निकलेगा उतने का वो चार्ज भी करेगा, और वो खाने के लिए भी अपने घर से ही खाना मंगवा लेता है और कहता है कि आधे डॉलर में ही मेरी वाइफ खाना बना देगी और बढ़िया खाना बना देगी। तो इस तरह से उसका व्यक्तित्व जो है बड़ा ही इम्प्रेस करता है वकील को, और वकील काफ़ी खुश है उसके साथ में। और वो कहता है कभी-कभी तो मैं भूल जाता हूँ बीच-बीच में कि मैं लुटकिंस को ढूँढने आया हूँ, क्योंकि मैं बहुत प्रभावित हो गया इस मिलनसार Hack Driver से। तो चलिए इस चैप्टर को अब हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप इसे पढ़ लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you.